जोतिस अचार जी बुद्ध पुर्णिमा कब है और बुद्ध पुर्णिमा के दिन क्या सुवयोग बन रहा है और जातक को किस दिन क्या करना चाहिए हरहर महादेव जैवावा विद्धनाथ इस बार बैसात पुर्णिमा या बुद्ध पुर्णिमा 23 मई को हो रहा है गुरुवार इस बार पुर्णिमा कि थी गुरुवार परणे से सरवार्थ सिध्धी जोग बन रहा है साथ ही साथ उस दिन परिव योग भी है और याई जै योग भी बन रहा है तो इस बार जो गुरुवार को बैसात पुर्णिमा हो रहा है या अत्यंत सुभकारी है इस दिन अपने अपने गुरु की भी पुजा करने का दिन होता है ये बुध पुर्णिमा के नाम से जाना जाता है इस दिन बुध पुर्णिमा और फुल दोल यात्रा भी होता है साथ ही साथ जो है यह भगवान विश्न के दुती अवतार कुर्म जयन्ती भी उस दिन मनाते हैं तो कुर्म जयन्ती के दिन जो है बैसाख पुर्णिमा के दिन कुछ दान का विशेश महत्व है पूजन का भी महत्व है तो यह योग जो है पुर्णिमा के दिन आठ बज कर पचपन मिनट के बाद से प्रारम हो रहा है तो ऐसे संजोग में दान का बहुत बड़ा महत्व है तो इस दिन आप जो है घड़ा में जल, छाता, चपल और अन का दान अवस्य करें जो आपको बन सके उस दिन भगवान के मंदिर में तील के तेल का दीपग भी जलाने का महत्व है और तील के तेल से भगवान तो प्रसन होते ही है साथ ही साथ जदि आप तील के तेल का दीपग जलाते हैं तो पर्यावरन पर भी आपका अच्छा असर पढ़ता है इसलिए संध्याकाल में भगवान के मंदिर में या पीपल विक्ष के नीचे आप जदी तील का तेल जलाते हैं पुरुणिमा के दिन तो आपको अत्यंत लाभ मिलेगा आप जदी गरह से परिसान हैं आपको गरह सता रहा है आपके उपर गरह की कुद्रिश्टी है तो ऐसा सो कोच बना करके आप पुरुणिमा के दन साम के समय में तील के तेल का दीपक जलाएं और अपने गरहों की कुद्रिश्टी से छुटकारा पाएं